Hello friends, welcome to our channel. तो आज हम बनाने जा रहे हैं crispy Maggi rings, जो कि बहुत ही टेस्टी और बहुत ही क्रिस्पी होती है। तो आइए अब हम देखते हैं इसे बनाने के लिए हमें क्या क्या इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत होगी। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर ले लिए हैं चार उबले हुए आलू, जिनको मैंने कद्दूकस कर लिया है। डेढ़ पैकेट मैगी का, जिसे मैंने क्रश कर लिया है। एक पैकेट मैगी मसाला, चार लहसुन को मैंने कूट लिया था, आधा कप मैदा, थोड़ी सी red chilli flakes, three fourth cup मैदा बैटर के लिए, एक कटी हुई हरी मिर्च, नमक, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला और तेल। तो सबसे पहले हम चार कद्दूकस किए हुए आलू ले लेंगे। इसमें हम डाल देंगे लहसुन का दरदरा पेस्ट, कटी हुई हरी मिर्च, नमक स्वादानुसार, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, हल्दी, आधा चम्मच गरम मसाला, थोड़ी सी रेड चिली फ्लेक्स। आप स्पाइसेस अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब इसे हम अच्छे से मिला लेंगे। तो ये अच्छे से मिक्स हो चुका है। तो अब हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच तेल और इसे हाथों से अच्छे से मिला लेंगे। अब इसमें हम डालेंगे सात से आठ चम्मच मैदा और इसे हाथों की मदद से अच्छे से गूंद लेंगे। तो ये आटा बिल्कुल रेडी है। और तेल हम गर्म होने के लिए रख देते हैं, हमें इसे शैलो फ्राई करना है। तो इतनी बड़ी मैंने लोई ली है और मैंने पट्टी और बेलन को अच्छी तरह से ग्रीस कर लिया है तेल से और इसे हल्के हाथों से हम बेलेंगे। अगर ये अच्छे से नहीं बेलाता है तो इसमें आप थोड़ा सा और मैदा डालकर और गूंद सकते हैं, पर अभी ये बिल्कुल प्रॉपर है। इस टाइप से आसानी से इसे हम बेल सकते हैं। तो देखिए इसकी ऐसी थिकनेस होनी चाहिए, इतनी मोटाई इसकी रखनी है हमें। अब हम एक कटोरी की हेल्प से इस पर कट बना देंगे जितनी बड़ी हमें रिंग चाहिए। तो इस तरह से हम बाकी कट्स भी रेडी कर लेंगे और जो एक्स्ट्रा मटेरियल है उसे हम निकाल लेंगे और छोटा ढक्कन लेंगे हम और उसे इस तरह से दबाकर हल्का सा फैला लेंगे और जो अंदर का एक्स्ट्रा मटेरियल है उसे हम निकाल लेंगे। तो इस तरह से हम रिंग रेडी कर लेंगे। तो मैंने बाकी रिंग बनाकर रेडी कर ली है। अब हम एक बाउल लेंगे, इसमें हम डाल देंगे थ्री फोर्थ कप मैदा और इसमें हम थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका बैटर रेडी कर लेंगे।
देखिए इस टाइप की कंसिस्टेंसी होनी चाहिए बैटर की। अब हम ले लेंगे मैगी। इस पर हम डाल देंगे चार चम्मच पानी। पानी डालने से क्या होगा, जो हमारी रिंग है उस पर मैगी इजीली चिपक जाएगी और ये मोर क्रिस्पी बनेगा। हमारा तेल गर्म हो चुका है, तो अब हम रिंग को मैदे वाले बैटर में डिप करेंगे और इस पर अच्छे से मैदे को बैटर को लगाएंगे। अब इसे धीरे से उठा लेंगे हम और जो एक्स्ट्रा मैदे का बैटर है उसे हम निकाल लेंगे और इसे मैगी पर रख देंगे। और इसे हाथों की हेल्प से हम मैगी को इसके ऊपर लगाने की कोशिश करेंगे और हल्के हल्के हाथों से मैगी को हम दबाते जाएंगे ताकि जो मैगी है वो तेल में निकले ना। और जहाँ पर मैगी नहीं लगी उस तरफ हम इस तरह से उसे लगा देंगे और इसे हल्के हाथों से दबाने के बाद तेल में फ्राई करेंगे। इसे हमें मीडियम फ्लेम पर ही फ्राई करना है और इसे हम पलटते हुए दोनों तरफ से अच्छे से फ्राई करेंगे। तो ये रिंग्स अच्छी तरह से फ्राई हो चुकी है। इसी तरह हम बाकी रिंग्स को भी फ्राई कर देंगे और मैगी मसाला स्प्रिंकल करके प्लेटिंग कर देंगे। नए वीडियोस के अपडेट के लिए आप इस आईडी पर हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो भी कर सकते हैं। तो ये रही हमारी टेस्टी सी Crispy Maggi rings बिल्कुल रेडी। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें और सब्सक्राइब करें हमारी यूट्यूब चैनल sisters recipe को। Thank you for watching.